पता नहीं कहां से चिलाते रहते हैं ये हमने विजिट पिया है फिर्स टाइम वाव रोप एडवेंचर राइड सुनिये ये वाइफाई जोन मतलब अगर कुछ वाप फ्रूम ट्रावल करते हैं न कई लोग यहां पर बैठकर यह लोग काम कर सकते हैं अन्दर सिटिंग अरेजमेंट पर कितना अच्छी तरह से बनाया हुआ है और मीचे क्या है देखते हैं लग रहा है इस तरह भी डाइनेंग एरिया जैसा ही कुछ तो बनाया हुआ हुआ इनों ने क्योंकि टेबल और चेर तो ऐसे ही रखे हुए जैसे डाइनिंग एरिया हो येस इवनिंग डिलाइट्स शाम की छोड़ी छोड़ी भूग हो तो टेस्टी टेस्टी फूड एंजॉय करने के लिए यहां पर सिटिंग आरेजमेंट्स की हुई है तो बारबेकियों का आननद हम यहां पर उठा सकते हैं स्पा किस तरह है पते हैं यह शाट कट्ट में भब आरेज़ आपको उनीचे आए स्पा यहां पर देखने के लिए हमें इसी रास्ते से जाना होगा इसे एडवेंच्र जोन जिब आएक देखे आवाज आ रही है रुक चिला रहे हैं एंजाइ कर रहे है हां हाँ स्पा जाना है सीधा इकी दस्ता में सीधे जाना है फर्स्ट बिल्डिंग हुई स्पा टी आपको यहां अडवेंच्र आपको इस देखा सकता है ठीक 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 वाओ गाईज इन्होंने तो कॉफी का प्लांटेशन यहां पर किया हुआ है देखिए कॉफी की कितने सारी फ्रूट्स यहां पर उगे हुए है गाईज आप देख सकते हो तो हम बात कर रहे थे रेड़ सीजन के प्लान की क्लब में इंद्रा के तो जिससे को तियोहर जस्ट खतम हुआ है लेकिन उसके बाद भी वेकेशन अभी बाकी है बच्चों को स्कुल में छुट्टिया अभी बाकी है तो तभी हमें एक्सेस मिलता है बुकिंग का तो वो वाला हुआ रेड़ सीजन जिसके रेड़ होंगे परपल सीजन से थोड़े कम और उसके बाद में आती है वाइट सीजन और वाइट के बाद में आता है ब्लू क्योहरों के दिनों में या छुट्टियों में अगर वाइट और ब्लू प्लान है तो यहाँ पर हमें बुकिंग नहीं मिलता वाओ ये अच्छा तो वाइट बार रहेंगे तो कुछ दिन और अच्छे से रह सकते हैं सगाईज मेरी तरह अगर आप भी नेचर लवर हो और नेचर को पैंपर करना आपको अच्छा लगता है वीडियो एज़ए कर रहे हो तो एक लाइक हिट कर देना वीडियो को शेयर करना और च चोटे से जिम में देखते हैं और स्वा भी यहीं कई होगा है यह है क्रोस ट्रेनर और ट्रेडमिल्स है और साइकलिंग्स है यहाँ पर इस तरफ और एक रास्ता है वहां से बार में तलते हैं कि दॉन अचांहीं देखे लिए करासरी दॉन है और एक एक ज़िट ही यहां पर को सबस्क्राइब हैं पुरा का पुरा स्पा एरिया है गाइस देखिये मतलब जीम के बैक साइड वाले रास्ते से निकल कर सामने ही था स्पा असन दरग तरह से सजाया हुआ है दोगा अलग अलग रूम्स है इन रूम्स में स्पा सर्विस दे जाती है उस तरफ पाहर निकल कर भी चेक कर लेते हैं वाउ फुलों से कैसे सजाया हुआ है देखिये गाइस यहां पर दीखते ही मन एक्तम खुश हो जाता है तरह तरह के अरोमा ओइल्स और जो भी मेटरियल एक स्पा सर्विस में लगता है उन सब चीज़ों से यह पुरी अलमारी भरी पड़ी है देखिये गाइस मैं मातिन हूँ गाइस के यहां पर डाइनिंग चार्जेस और स्टेंग चार्जेस थोड़े से कॉस्टली हैं अगेंस्ट में यहां पर हम एंजय भी बहुत कुछ कर सकते हैं परना का इस कंपरेटिर देखा जाए तो दूसरी रिसोर्ट की कंपेर में ना इनकी जो प्रॉपर्टिज है ना इनमें फिलिंग सी अलग है नेचर के साथ में वक्त बिताने का एक अलग सा सुकून यहां पर मिलता है इनकी हॉस्पिटलिटी और हाइजिन फैक्टर जो यह मेंटेन रखते हैं हर जगा पर तो लगता ही निया कि हम लोग घर से कहीं दूर आये हुए हैं संसिट होने को है गाइस कितना सुंदर दिख रहे हैं कि यहां से अलग तरह के पंच्छीयों की आवाजें मुझे बहुत सुनना पसंद है और प्रकृति के साथ अपना वक्त बिताना प्रकृति के बीच में घूमना मुझे बहुत ज्यादा प्यारा लगता है अगरा जंगल है देखिए गाइस तोड़ा अंधेरे में तो यहां पर आने को भी डर लगेगा और संसिट होने को है देखिए तो हम अभी जंगल है फ्राफट यह एडवेंचर जोन विजिट करना बाकि था तो हम आ गये हैं यहां पर तो इस तरह की यह चैर है यहां पर कई जगहों पर इसे स्कूटी जैसे वेहिकल टाइप रहता है जिस पर हमें बैठ कर पैडल मार कर प्रसी के ऊपर आगे बढ़ना होता है वैसे इस जिप पाइक का जो रेट है यहां पर वो है रुपेस फाय हंडर्ड पर परसन वाव हाय रोप एडवेंचर राइड देखे कितनी ऊची जगह पर यह राइड बने हुई है और इतने कॉंफिडेंस से यह लोग आगे बढ़ रहे हैं और ना ही डर रहे हैं और यहां देखिए गाईस यह चोटी सी बहादर बच्ची चलिए एंज़य करते हैं देख्ते हैं आफ लां दूगोड राइड लाइड रहे हैं राइड लग उसे ना डेड इन राइड ना फ्ली आप चल्ड़ अरव दूगोड डेड इन आप पर रहे हैं सब कुछ देख के एंजॉय करके हो चुका है हमारा और घुमते गुमते हम आ गए वापस यहां पर रिसेप्शन में और यहां से निकलते हैं बाहर और चलते हैं अपनी रूम की और तो संसेट होने को है कुछी देर में यहां पर अंदेरा सा च्छा जाएगा देखिए कितने अलग-अलग तरह के बर्ड की साउंड यहां पर पूरा दिन आते रहते हैं लेकिन उपर देखेंगे ना पैड़ पर कि कौन सा बर्ड है कैसा देख रहा तो कुछ नहीं देखेगा पता नहीं कहां से चिलाते रहते हैं सुनिए ऐसा रखता है आपस में लड रहे हैं जगड रहे हैं तो यह आ गई फिर से मेरी रूम पूरा कंपाउंड गुमाया मैंने कैसा लगा इस वीडियो क्लब में इंद्रा मड़ी केरे का पूरा कंपाउंड हमने गुम लिया अंदर क्या क्या एक्टिविटेज चलते रहती है एडविंचर में किर्ज जोन में क्या क्या है यहां का सुन्दर और बड़ा स्विविन फुल देखा अलग अलग फूर्ड ज कि शेयर करती रहोंगी हीपी एप पर मेरा एक छोटा सा अकाउंट बना हुआ है जहां पर मैं शॉट्स वीडियो और रिल्स फगेरा पोस्ट करती रहती हूं तो काफी मज़ितर रिल्स लगती है लोगों को लोग एंजाई करते हैं आप मुझे हीपी पर भी फॉलो करना च जाओ तो कर सकते हो गाईस तो कल हम घुमने चाहेंगे बाहर कुर्ग में बडी केरी में अभी बहुत सारे प्लेसेज देखने जैसे बाकी है तो बने लेगा ज़द ही फिर्म में लेंगे इचते है डाओ लेगा न जजह्जा करता है यदिए लेगा ही अल कि औरुनीजन